कपूर परिवार का हर सदस्य सेलिब्रिटी स्टेटिस एंजॉय करता है। जो लाइमलाइट से दूर रहते हैं और गुमनामी में अपनी जिंदिगी विता रहे हैं और इन ही में से एक है करन कपूर। 17 जनवरी को करन कपूर का जनम दिन होता है तो चलिए आज आपको शशी कपूर के बेटे करन के वारे में बताते हैं कि वो फिल्मों और लाइमलाइट से दूर अब कहां रहते हैं, क्या करते हैं और उनके परिवार में कौन-कौन से सदस्य हैं। ये तो सब जानते हैं कि शशी कपूर ने विदेशी थेटर आर्टिस्ट जेनिफर कंडेल से शादी की थी। इस शादी से शशी कपूर के तीन बच्चे हुए कुनाल कपूर, करन कपूर और संजना कपूर। पिता के नक्षे कदम पर चल कर शशी कपूर के तीनों ही बच्चों ने आक्टिंग में किस्मत आजमाई थी। लेकिन इसे दुर्भागे ही कहा जाएगा कि कोई भी अपने पिता की सफलता को दोहरा नहीं पाया। बात करन कपूर की करें तो आज वो एक नामी फोटोग्राफर हैं। लेकिन एक वक्त था जब करन ने फिल्मों में नाम कमाने के लिए कड़ी मशक्कत की थी। करन ने अपने करियर की शुरुआत मॉडलिंग से की थी। अस्ती के दर्शक में जाने माने मॉडल और आक्टर रहे थे वो। उस दौर में वो कई विग्यापनों में नजर आए। बॉंबे डाइंग के एक विग्यापन से तो वो बेहत फेमस हुए थे। मॉडलिंग में नाम कमाने के बाद, साल 1978 में करन कपूर ने श्याम बैनेगल की फिल्म, जुनून से बॉली वूड में कदम रखा, जिसके बाद साल 1986 में करन ने जुही चावला के साथ फिल्म सल्तनत में काम किया। फिल्म सल्तनत के जरिये करन कपूर ने में स्ट्रीम सिनेमा में एंट्री की लेकिन ये फिल्म बूरी तरह से फ्लॉप रही इसके बाद उन्होंने लोहा, जलजला और 36 चौरंगी लेन जैसी फिल्मों में भी कांग किया लेकिन करन का यूरोपियन लुक उनकी सफलता के आ गया, अपनी विदेशी लुक्स की वज़ह से करन हिंदी फिल्मों में हीरो नहीं बन पाए, इसके बाद करन ने बॉलिवुड से दूरी बढ़ा ली थी और हमेशा के लिए वो लंदन में सेटल हो गए, यहां वो अपनी फोटोग्राफिक कमपनी चलाते हैं, करन कपूर उनकी फैमिली लाइफ की बात करें तो पिता की तरह ही करन ने भी अपने लिए विदेशी जीवन साथी को चुना, उन्होंने विदेशी मॉडल लॉर्ना टार्लिंग से शादी की है, करन कपूर और लॉर्ना दो बच्चों के पेरेंट्स हैं, उनकी बेटी का नाम आलिया ह तो बेटे का नाम जैक है, जैक हूबो हूब अपने पापा की तरह दिखते हैं, तो वहीं आलिया खुबसूर्ती के मामले में अपनी कजन सिस्टर्स को भी मात देती हैं, आलिया को विदेशी लुक्स अपने पिता और मा से विरास्त में मिले हैं, विरो रिपूर एट्वे 24.